आप सबको याद होगा 15 नवंबर 2022 आजसिस ठीक 18 दिन पहले इंडोनेजिया की राजधानी बाली में मुस्कुराते हुए हाथ मिलाते हुए गलबहिया करते हुए बड़ी आत्मियता से लाल आख स्वरी लाल शर्ट पहन कर प्रधानमंत्री मोधी श्री जिन पिंग से चीन के राष्ट्रपती से मिल रहे थे 18 दिन के बाद अत्यंत विचलित करने वाली खबरे आ रही है और उनके मुताबिक उतरी डेपसांग में उस इलाके में जहां पर चीन ने घुसपैट करी हुई है और उसकी घुसपैट बरकरार है चीन ने वहाँ पर 200 स्थाई शेल्टर बना हमारी जमीन में खड़े किये गए हैं और ऐसा लगता है कि अपने अतिक्रपन और घुसपैट के बाद चीन यहां पर स्थाई रूप से रहने की फिराक में हैं हम सब का मानना है कि यह हमारी भूबागिया खंडता हमारी राष्ट्य सुरक्षा हमारे बॉर्डर्स की सुरक् लगाए जाते हैं ऐसे शेल्टर भारतिय सेना सिया चीन के ग्लेशियर में लगाती है और वही काम चीन ने यहां पर किया है इनसे आपमान नियंत्रत किया जा सकता है स्थाई रूप से सैनिक उस जगए पर रह सकते हैं लेकिन इन तमाम विछलित करने वाली खबरों के बीच में सुई पटक सन्नाटा है मोदी सरकार के तरफ से एक शब्द नहीं बोला जा रहा है एक वक्त भी नहीं आया है मोदी जी का एक वक्त भी नहीं आया है सरकार का न विदेश मंत्राले का इस मुद्दे पर मानो साप सूंग गया हो पूरी की पूरी सरकार को और याद रखिएगा कुछ चरण चुमबक आपका ध्यान भटकाने की कोशिश जरूर करेंगे लेकिन डेपसांग और डेमचोंग दोनों में चीनी घुसपैट हुआ हुआ है अतिक्रमर किया हुआ है उनकी मौजूदगी के कारण भारतिय सेना आज पेट्रोलिंग पॉइंट 10 पेट्रोलिंग पॉइंट 11 पेट्रोलिंग पॉइंट 12 तेरा और 14 तक गश्ट नहीं कर प ताबिक हम उन पेट्रोलिंग पॉइंट्स तक नगश्ट कर पा रहे हैं और जो नया बफर जोन है वो हमने अपने ही पेट्रोलिंग पॉइंट तक बनाने का भी दुश्कर्म किया है